नमस्कार, Zee Punjab Haryana Himachal के खास बुलेटिन हरियाणा हिमाचल में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं रीना गौरव। शुरुआत करते हैं हरियाणा की अहम खबर से। वाड्रा डी एल एफ लैंड deal की जांच के लिए बनी जस्टिस ढींगरा आयोग आज अपनी रिपोर्ट हरियाणा सरकार को सौंप सकती है। जस्टिस ढींगरा आज खुद रिपोर्ट मुख्यमंत्री मनोहर लाल को सौंप सकते हैं। जस्टिस ढींगरा की अध्यक्षता में आयोग का गठन पिछले साल किया गया था और उन्हें कांग्रेस सरकार के दौरान गुड़गांव में लैंड यूज बदलने और लाइसेंस के मामले की जांच का जिम्मा सौंपा गया था। जांच के दायरे में रॉबर्ट वाड्रा और real estate company D L F की जमीन की डील भी शामिल है, जिसको लेकर यह आरोप है कि इस डील के लिए लैंड यूज में बदलाव किया गया है।
लैंड डील घोटाला मामले में रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? जस्टिस एस एन ढींगरा की रिपोर्ट के आधार पर हरियाणा सरकार जल्द ही फैसला लेगी। लेकिन इससे पहले रॉबर्ट वाड्रा द्वारा फेसबुक पर इस मामले को राजनीति से प्रेरित बताए जाने पर सियासी भूचाल आ गया है। कैबिनेट मंत्री अनिल विज ने तो इस मामले में सीधे सीधे पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को ही निशाने पर ले लिया है।
और भी राजनेताओं के रिश्तेदार हैं जिनका लोग नाम भी नहीं जानते हैं। आप जब राजनीतिक सत्ता का दुरुपयोग करोगे तो तभी आपका नाम लोग लेंगे, वैसे तो कोई किसी का नहीं लेता नाम।
इस तरह की घबराहट जिस जो दिखा रहे हैं उससे साफ साफ जाहिर होता है कि उन्होंने कुछ ना कुछ गलत काम किया, वरना इस तरह के फेसबुक पर कोई लिखता नहीं है। पॉलिटिकल वेंडेटा क्यों, वो उन्होंने जिस तरह का लैंड ट्रांजैक्शन किया है वो अधिकारियों ने उस पर पहले नोटिस किया, बाद में पॉलिटिकल पार्टियों की नज़र में आया। तो इस तरह की बातें लिखना सही नहीं, उससे साफ साफ दर्शाता है कि चोर की दाढ़ी में तिनका।
उधर इनेलो ने बीजेपी पर रॉबर्ट वाड्रा को बचाने का आरोप लगाया है।
तो किस तरीके से रॉबर्ट वाड्रा जी को ये पता चल गया कि उसके अंदर उनको क्लीन चिट मिल चुकी है या जो तथ्य हैं वो उनके पक्ष में है? या तो भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही वो कागज़ पब्लिक करके उनको देने का काम किया है, या फिर भारतीय जनता पार्टी बताए कि किस तरीके से जब एक कमीशन सब कुछ सीक्रेट रखती है बिना उनकी इन्वेस्टिगेशन के, आज उनको इतने बड़े तथ्यों पर वो अपने आप को क्लीन चिट देने का काम कर रहे हैं।
वहीं आम आदमी पार्टी ने वाड्रा के लैंड डील घोटाले के लिए कांग्रेस और बीजेपी दोनों को सवालों के घेरे में खड़ा किया है।
देखिए, जो लोग दामाद जी का पोस्टर जारी करने वाले लोग थे, जिन लोगों ने पूरे मुल्क के अंदर चुनाव के दौरान हल्ला मचा के कि रॉबर्ट वाड्रा के सारे भ्रष्टाचार पर कार्रवाई होगी, आज उन लोगों के सामने बड़ा प्रश्न है, खास तौर से मोदी जी के सामने, उनकी दो राज्य सरकारें हैं हरियाणा में और राजस्थान में, कि उन्होंने वाड्रा पे अब तक कार्रवाई क्यों नहीं की।
इस बीच कांग्रेस ने भी कहा है कि वो हर जांच के लिए तैयार है।
क्योंकि नियम और कानून के हिसाब से सारी चीजें हुई हैं, तो कांग्रेस पार्टी जांच के लिए हमेशा तैयार है, लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं निकलेगा, ये भी हमें विश्वास है।
आरोप है कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा की रियल एस्टेट कंपनी को जमीन आवंटित किए जाने और लाइसेंस देने में नियमों की भारी अनदेखी हुई थी। इस धांधली का आरोप तत्कालीन भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार पर लगे, जिसके बाद सात जून दो हज़ार पंद्रह को प्रदेश में आई बीजेपी की मनोहर सरकार ने मामले की जांच जस्टिस ढींगरा आयोग को सौंप दी थी। Bureau report, Zee Media.
और इस पूरे मामले पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे संवाददाता कुलबीर दीवान। कुलबीर, यहां पर सबसे पहले आपसे जरूर जानना चाहेंगे कि इस वक्त क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, कब तक ये रिपोर्ट जो है मुख्यमंत्री को सौंपी जा सकती है, क्योंकि अंदेशा यही है कि आज रिपोर्ट सौंपी जाएगी, रिपोर्ट पूरी तरीके से तैयार है।
देखिए रीना, पूरी पूरी संभावना जो है वो आज रिपोर्ट सौंपी जाने की बनी हुई है, क्योंकि आज ही कार्यकाल जो है वो जस्टिस ढींगरा आयोग का वो खत्म हो रहा है और ये उम्मीद की जा रही है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से जस्टिस ढींगरा कभी भी अपनी रिपोर्ट जो है सौंप सकते हैं। यही एक संभावना सुबह से अटकलें जो है वो लगाई जा रही है और क्योंकि चार बजे से लेकर छह बजे तक का जो समय था मुख्यमंत्री का वो रिजर्व रखा गया था और इसीलिए ये अटकलें और भी गई हैं कि हो सकता है कि चार बजे से लेकर छह बजे के समय के बीच में जो है जस्टिस ढींगरा अपनी रिपोर्ट मुख्यमंत्री को सौंप सकते हैं। जी
जी, जिस तरीके से वक्त का आपने जिक्र किया है कुलबीर, तो साढ़े पांच बजे से ज्यादा का वक्त हो चुका है, कुछ ही देर बाद छह बज जाएंगे, तो ऐसे में बहुत अहम हो जाता है कि टाइमिंग अगर रिजर्व रखी गई थी तो अभी वहां पर क्या कुछ हलचल चल रही है। और साथ ही यहां पर यह भी समझना बहुत ज्यादा अहम हो जाता है कि जिस तरीके से रॉबर्ट वाड्रा आप ट्वीट करके कहीं ना कहीं सहानुभूति लेने की भी कोशिश कर रहे हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि दस साल से मैं निशाने पर हूं।
देखिए, मुख्यमंत्री की बात करें तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर फिलहाल अपने निवास स्थान पर हैं और यहीं पर तमाम मीडिया जो है इंतजार यहाँ पे कर रहा है। यही अटकलें लगाई जा रही है कि हो सकता है कि मुख्यमंत्री निवास पर ही जस्टिस ढींगरा जो है मुख्यमंत्री से मुलाकात करें और अपनी रिपोर्ट जो है वो सौंपें। जी।
जी जी बहुत बहुत शुक्रिया कुलबीर आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो किसी भी वक्त जिस तरीके से हमारे संवाददाता जानकारी दे रहे थे कि मुख्यमंत्री आवास में है मुख्यमंत्री खट्टर और किसी भी वक्त जस्टिस ढींगरा उन्हें रिपोर्ट सौंपने पहुंच सकते हैं।